तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं wrestling fans network. तो भाई रेसलमेनिया के अंदर roman reigns जब अपनी अनडिस्प्यूटेड टाइटल हारे तो हम लोग को लगा कि अब जो ब्लडलाइन वाली भी स्टोरी है, जो कहानी है, वो यहाँ से नीचे जाएगी, डाउन हिल जाएगी एंड स्टेल पर जाएगी। लेकिन जब हमें ऐसा लगा भाई, तभी WWE ने खेला अपना मास्टर स्ट्रोक एंड आज के SmackDown में एक नई फ्रेश तरीके से भाई स्टोरी हो चुकी है रीस्टार्ट। solo sikoa बन चुके हैं नए ट्राइबल चीफ, tama tonga आ चुके हैं ब्लडलाइन के नए मेंबर बनके, जिमी उसो पे अटैक हो गया, रॉक है नहीं, रोमन है नहीं, paul heyman डरे सहमे हुए हैं। अब यहाँ से आगे क्या होगा, मैं A to Z सारे पॉइंट्स टच करूंगा। अगर आप ये वीडियो देखते हो तो आप बहुत ज़्यादा हाइप हो जाओगे WWE के आने वाले शोज एंड प्रोडक्ट के लिए। तो वीडियो बिल्कुल एंड तक देखना आप लोग। चैनल पर नए हो तो एक सेकेंड निकाल के सब्सक्राइब करो, बिल्कुल फ्री है एंड यहाँ पे आपको WWE के अपडेट्स सबसे पहले मिलेगी। नए नहीं हो, पहले से वीडियो देख रहे हो, नहीं सब्सक्राइब किया है तो कर लो भाई, करके रखा है तो thank you, मैं काफ़ी ग्रेटफुल हूँ आपके लिए कि आप देख रहे हो वीडियोस मेरी। आते हैं सीधा टॉपिक पे बात करते हैं। तो भाई पहले आपको समझना पड़ेगा करंट सीन, अभी का सिचुएशन कि अभी चल क्या रहा है। अगर आप ये समझ जाओगे ना प्रॉपर तरीके से तो आपको खुद में ही आइडिया लग जाएगा कि WWE आगे क्या करने वाली है। आपको याद होगा वो एक सेगमेंट जो कि roman reigns ने दिया था जब उन्होंने अपॉइंट करा था solo sikoa को as the new tribal chief कि मेरे बाद ये बंदा बनेगा न्यू ट्राइबल चीफ। अब आज के SmackDown में हमने कुछ ऐसा ही देखा, जब paul heyman प्रोमो कट कर रहे होते हैं तो solo sikoa उनको घूरते हैं एंड कहते हैं कि हार और जीत में अंतर होता है या फिर नहीं। paul heyman कहते हैं हाँ। उसके बाद सोलो कहते हैं कि हारने के कॉन्सिक्वेंस होने चाहिए या फिर नहीं, एंड कॉन्सिक्वेंस मतलब चेंजेस। अब ऐसे में हुआ क्या कि हारे तो roman reigns Jimmy Uso दोनों थे, लेकिन roman reigns SmackDown में प्रेजेंट नहीं थे, इसीलिए जिमी उसो हत्थे चढ़ गए। अब हारने के कॉन्सिक्वेंस होते हैं तो कॉन्सिक्वेंस भुगता जिमी उसो ने, अटैक हुआ उन पर, कॉन्सिक्वेंस मतलब चेंजेस। तो जिमी उसो को रिप्लेस करा tama tonga ने, यानी कि चेंज हुआ ब्लडलाइन के अंदर, वो बन गए new bloodline member and आके अटैक करते हैं जिमी उसो पे। अब ये सेम चीज़ अगर आप roman reigns पे अप्लाई करोगे तो अगर रोमन यहाँ पे होते तो उनको भी कॉन्सिक्वेंस झेलने पड़ते हैं, यानी कि उन पे भी अटैक होता एंड उसके बाद roman reigns के लिए भी चेंजेस होते, यानी उनको भी रिप्लेस करा जाता एंड कोई और बनता न्यू ट्राइबल चीफ जो कि ऑलरेडी बन चुके हैं solo sikoa. तो बस एक चीज़ यहाँ पे मिसिंग रह गई एंड वो था roman reigns पे अटैक, एंड वो इसलिए नहीं हुआ because Roman Reigns present नहीं थे, वरना solo sikoa ने खुद को अपॉइंट कर लिया है ट्राइबल चीफ के तौर पे। हालांकि वो अलग बात है कि solo sikoa खुद बहुत लंबे टाइम से हारते आ रहे हैं, लेकिन फिर भी भाई वो हारने के कॉन्सिक्वेंस किसी और के लिए होंगे because अपनी दही किसी को खट्टी नहीं लगती। तो ये तो करंट सीन है। अब अगर आप ये समझ गए होगे तो सिंपल एक पैटर्न बन गया होगा आपके सामने कि ये एक नई ब्लड लाइन है, नए मेंबर्स आएंगे एंड धीरे धीरे और भी बहुत कुछ आगे होगा। अब नए मेंबर्स कौन से आ सकते हैं इसके बारे में बात करते हैं, because ये एक नई ब्लड लाइन बन रही है भाई तो चेंजेस होंगे। तो देखो इतना भी जरूरी नहीं है कि नए मेंबर्स तुरंत ही आ जाए, because ये स्टोरी लंबी चलेगी, बहुत लंबी स्टोरी है, तो ऐसा नहीं है कि नए मेंबर्स तुरंत आ जाएंगे, लेकिन अगर आते हैं तो एक दो स्पॉट तो फिक्स है। एक तो tama tonga आ गए, solo sikoa नए ट्राइबल चीफ हैं, एक जेकब फाटू आएंगे because Jacob Fatu को WWE ने रेसलमेनिया वीकेंड में ही साइन करा था एंड उनको साइन करा मतलब भाई उनको इस स्टोरी में डालेंगे ही डालेंगे। तो एक तो जेकब फाटू होंगे एंड अगर आगे जाके WWE जिला फाटू को भी साइन कर लेती है तो जिला फाटू भी आपको इस वाली स्टोरी के अंदर इन्वॉल्व होते हुए दिखेंगे। एंड ये सब होंगे solo sikoa के लीडरशिप के अंदर, यानी Solo Sikoa tribal chief, Tama Tonga, Jacob Fatu and possibly आने वाले टाइम में जिला फाटू, ये सब के सब अंदर होंगे किसके, अंडर होंगे किसके, solo sikoa के। ये कुछ अभी के हिसाब से मैं आपको बता सकता हूँ। Then हम लोग बात करते हैं एक और नए ट्विस्ट के बारे में एंड ये शायद आ सकता है रॉक की तरफ से। पॉसिबली रॉक हो सकते हैं इस वाली ब्लडलाइन के लीडर। हालांकि हमने देखा कि solo sikoa tribal chief हैं, बट स्टिल इसके बावजूद रॉक जो है रिवील कर सकते हैं खुद को इस ब्लडलाइन के लीडर के तौर पे, because Roman ने एक्नॉलेज वगैरह कराया था रॉक से कि भाई मैं लीडर हूँ, ये हूँ, वो हूँ, रॉक ने एक्नॉलेज भी करा था, स्टिल उसके बावजूद रोमन हार गए। तो कहीं ना कहीं रॉक के अंदर ये चीज़ भी होगी कि भाई मैंने इसको एक्नॉलेज करा एंड वो खुन्नस आज ना कल कहीं ना कहीं निकलेगी। अब ऐसे में रॉक भाई मास्टर प्लान अपना दिखा सकते हैं कि मैंने तेरी बनाई हुई ब्लड लाइन तोड़ दी एंड ये है मेरी वाली ब्लड लाइन। ऐसा आगे जाके हो सकता है because rock possibly अभी भी एज ए हील कंटिन्यू करने वाले हैं। तो अब यहाँ पे आप एक पैटर्न देख रहे होगे कि इस साइड वाली ब्लड लाइन जो है भाई वो काफ़ी ज़्यादा डार्क दिख रही है एंड थोड़ी ज़्यादा हील दिख रही है। एंड इसका मतलब है कि अगर roman reigns आएंगे, जो कि आएंगे ही आएंगे पक्का है, अगर नहीं है इसमें आएंगे, तो अगर roman reigns इस स्टोरी के अंदर इन्वॉल्व होते हैं तुरंत आने के साथ, तो वो बेबी फेस रोमन बनेंगे। जी हाँ, बेबी फेस रोमन के अब चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं। पहले नहीं लग रहा था कि बेबी फेस रोमन होंगे टू बी ऑनेस्ट, because जैसा रोमन ने रिएक्ट करा था ट्विटर पे वीडियो पोस्ट करके रेसलमेनिया के बाद, लगा नहीं था कि वो बेबी फेस होंगे। लेकिन ये जो आज हुआ स्मैकडाउन के अंदर, रोमन की बनाई ब्लड लाइन को तहस नहस कर दिया गया, खुद को ट्राइबल चीफ अपॉइंट करा गया, नए मेंबर्स आ रहे हैं, paul heyman डरे सहमे हुए हैं। एंड अगर आगे जाके रॉक भाई इसके लीडर निकल के सामने आते हैं तो रोमन रेंस भाई बेबी फेस roman reigns वापस आएंगे। हालांकि बेबी फेस का मतलब ये नहीं है कि वो वाले roman reigns आ जाएंगे बिग डॉग वाले, ये वाला रोमन थोड़ा अलग हो सकता है, ये फेस थोड़ा अलग हो सकता है। रैंडी ऑर्टन भी एक फेस है, लेकिन ऐसे फेस नहीं है कि हर शो में पिट रहे हैं, तो उस टाइप के हो सकते हैं roman reigns भी। लेकिन अब चांसेस जो पहले कम हो गए थे कि रोमन का face turn होगा, अब बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुके हैं, मे बी 70 to 80%। तो पॉसिबली roman reigns का जब भी रिटर्न होगा 2 महीने बाद, 3 महीने बाद, 4 महीने बाद, 5 महीने बाद, वो बेबी फेस के तौर पे आ सकते हैं इस वाली ब्लड लाइन से भिड़ने के लिए। इसके बाद आपको देखने को मिलेगा bloodline civil war, possibly Survivor Series के अराउंड इसके चांसेस हैं कि ब्लड लाइन सिविल वॉर होगा। उस टाइम तक जेकब फाटू वगैरह आ चुके होंगे ब्लड लाइन के अंदर एंड उधर tama tonga solo sikoa होंगे, इधर पॉसिबली roman reigns होंगे, जिमी उसो होंगे एंड जे उसो वगैरह होंगे, तो इसके चांसेस हैं। तो अभी के हिसाब से ब्लड लाइन सिविल वॉर, एक प्रॉपर सिविल वॉर आपको आगे देखने को मिल सकता है जब roman reigns फेस होंगे। जिमी उसो भाई फेस लगभग लगभग थे ही, वो पूरे बन जाएंगे। जे उसो आपको मालूम है कि क्राउड में कितने ओवर हैं, कितने ज़्यादा मैसिव बेबी फेस हैं, तो ये आपको देखने को मिल सकता है। बाय the way इसी स्टोरी के बीच में आपको Roman Reigns versus Solo Sikoa भी देखने को मिल जाएगा। ये एक ऐसा मैच है जो कि WWE बहुत टाइम से करना चाहती है। वो अलग बात है कि बीच में टाइटल मैच भी पिच हुआ था, लेकिन अभी शायद वो नहीं होगा। लेकिन रोमन वर्सेस सोलो ऑलरेडी एक काफ़ी मैसिव मैच है, एक बिग मनी फ्यूड है WWE के लिए एंड शायद ये tribal chief versus tribal chief match हो सकता है, तो इसके भी चांसेस हैं एंड ये इस साल आपको देखने को मिल जाएगा, नहीं तो रॉयल रंबल के अराउंड अगले साल।
तो वो आपको देखने को मिल जाएगा। एंड then अगर रॉक खुद को रिवील करते हैं as the real leader behind this heel bloodline, जो कि पहले से ही हील थी लेकिन अब इनके हील बनने की वजह से वो फेस दिख रहे हैं रोमन जिमी जे, तो ऐसे में हो सकता है कि then solo को फेस करने के बाद roman reigns आगे रॉक की तरफ बढ़ें एंड हमें रॉक वर्सेज रोमन देखने को मिले। तो Rock versus Roman possibly WrestleMania 41 में ही होगा अगर इस वाली स्टोरी को देखेंगे तो, अपडेट्स वगैरह साइड कर देंगे तो, because end of the day WWE की स्टोरी ही मैटर करती है। तो अगर स्टोरी एनालाइज करेंगे तो इसी तरीके से चीज़ें आगे बढ़ रही हैं। अभी पॉसिबली आपको और नए मेंबर्स ऐड होते हुए दिख सकते हैं, एक या दो, मे बी Jacob Fatu सबसे पहले, उसके बाद रॉक पॉसिबली खुद को लीडर अपॉइंट कर सकते हैं, रिवील कर सकते हैं, इसके भी चांसेस हैं। एंड चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं कि रोमन रेंस सब बेबी फेस बन के वापस आएंगे। उसके बाद ब्लड लाइन सिविल वॉर होगी, रोमन जिमी जे एक साइड, उधर solo Jacob Fatu and tama tonga वगैरह एक साइड, paul heyman का रोल काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है यहाँ पे। उसके बाद हमें रोमन वर्सेस solo sikoa भी देखने को मिलेगा इसी वाली स्टोरी के अंदर, इसी फ्यूड में। ये शायद ब्लड लाइन सिविल वॉर के पहले भी हो सकता है, उसके बाद भी हो सकता है। And eventually in the end हमें देखने को मिलेगा Roman Reigns versus the Rock. तो करंट सिचुएशन बन गई है भाई ब्लड लाइन वर्सेस ब्लड लाइन की, tribal chief versus tribal chief की, bloodline members versus bloodline members की। तो ये स्टोरी बहुत मैसिव है, बहुत इंटरेस्टिंग है, काफ़ी आउट ऑफ the chapter आ गई चीज़ें, आउट ऑफ the book आ गई चीज़ें, किसी ने सोचा नहीं था कि ऐसा कुछ हो जाएगा। लेकिन अब वेट है तो रोमन के रिटर्न का, रॉक के रिटर्न का, रियल जो गैंगस्टर्स हैं इस फ्यूड के उनके रिटर्न का। फिलहाल गाइस इस वीडियो के लिए कुछ, I hopes आपको सब कुछ क्लियर हो गया हो, A to Z मैंने आपको सब एक्सप्लेन कर दिया। अगर कुछ स्टिल मिसिंग है, कुछ अगर इसके बाद भी निकल के सामने आता है तो वो हम लोग अपडेट्स वीडियो में कवर करेंगे। I hopes आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिलो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को आने वाले टाइम के अंदर और भी ऐसी WWE news videos वगैरह एंड ऐसी एक्सक्लूसिव वीडियोस पाने के लिए फॉलो कर सकते हैं मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सएप चैनल को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट सॉफ्टवेयर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।